नमस्कार मित्रों, हमारे YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज का जो Business idea मैं आपके लिए लेके आया हूँ, ये जो है हर घर की ज़रूरत है। इसके बगैर आपके किचन का स्वाद ही पूर्ण नहीं होगा। और ये जो है पूरे साल चलने वाला बहुत ही अच्छा बिजनेस है। आप इस बिज़नेस को करके जो है बहुत जो है अच्छा खासा जो है प्रॉफिट आप कर सकते हैं और अपने बिजनेस को बहुत अच्छा खड़ा कर सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे आज कुछ बातें करना चाहता हूँ। देखिए दोस्तों, हमारे देश में बेरोज़गारी बहुत ज़्यादा है। सरकार जो है सभी को नौकरी दे दे ऐसा संभव नहीं है, क्योंकि पॉपुलेशन के हिसाब से सरकारी नौकरियाँ भी बहुत कम है और उसमें भी कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। प्राइवेट नौकरी में आप जाओगे ढूँढने या किसी की प्राइवेट नौकरी करोगे तो आपको कितना दे देगा, दस हज़ार पंद्रह हज़ार रुपये आपको महीने की सैलरी देगा, आपसे बारह घंटे चौदह घंटे का काम लेगा। दस पंद्रह हज़ार रुपये में आपको क्या मिलेगा, क्या आप खाएंगे, क्या बचत करेंगे? इस महंगाई में पंद्रह हज़ार रुपये में आपका कुछ भी नहीं होने वाला है। तो आप जो है नौकरी के पीछे बहुत मत पड़िए, आप जो है अपना कोई स्वरोजगार शुरू कर दीजिए। मित्रों, इस चैनल का जो है सिर्फ यही मकसद है कि जितने भी हमारे देश के जो बेरोज़गार युवक हैं वो अपना जो है खुद का जो है स्वरोजगार शुरू करें, अपना खुद का व्यवसाय शुरू करें। चाहे वो छोटी पूंजी का बिजनेस हो, चाहे बड़ी पूंजी का बिजनेस हो, आप स्टार्ट तो करिए। आप जो है आपके पास पूंजी नहीं है, आप थोड़े पैसे से स्टार्ट करिए। हज़ार रुपये में भी बिजनेस होता है, पाँच हज़ार में भी स्टार्ट कर सकते हो आप। आप एक बार किसी जो है छोटे बिजनेस से आप अपने बिजनेस का स्टार्ट तो करिए। आप बिजनेस को आप जो है पहले करना तो सीखिए। आप पहला स्टेप उठाएंगे तो चार स्टेप और भी लोग आपके लिए जो है वो उठाने के लिए तैयार रहेंगे। लेकिन आप जो है पहले दृढ़ संकल्प करिए कि हाँ, मुझे बिजनेस करना है, मुझे नौकरी नहीं करनी है। बहुत से लोग सोचते हैं कि नौकरी में जो है कोई टेंशन नहीं है, अपना सुबह गए शाम को आए, चाहे काम हो चाहे ना हो, मालिक तो हमें पगार देगा ही। तो दोस्तों, अगर आप इस तरह की थिंकिंग रखेंगे तो आप जीवन में कभी भी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। आप अपना स्वरोजगार अगर शुरू करेंगे तो उसमें आपकी जो है प्रगति निरंतर बढ़ती जाएगी। आज आप मान लीजिए पाँच सौ रुपये रोज़ का अगर कोई धंधा कर रहे हैं, कल को आप हज़ार का करेंगे, दो हज़ार का करेंगे, इस तरह से आप बढ़ते बढ़ते एक दिन लाखों रुपए महीने का भी बिजनेस आप जो है करेंगे। तो आप जो है स्वरोजगार अपना जो है शुरू करिए। और हमारे इस चैनल का मकसद सिर्फ यही है कि आप जो है सिर्फ जो है रोज़गार देने वाले बनिए, रोज़गार मांगने वाले मत बनिए। तो दोस्तों, ये छोटी सी बात आपसे कहनी थी और अब मैं आज इस वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। तो मित्रों, जो आज हमारा जो Business idea है वो है नमक के बारे में।
देखिए, नमक एक ऐसी चीज़ है जो कि हर किचन की ज़रूरत है। बगैर इसके आपका सुबह का, शाम का और जो है दोपहर का, चाहे वो खाने का स्वाद हो, चाहे जो है आपके जो है नाश्ते का स्वाद हो, इसके बगैर अधूरा है। नमक जो है वो एक ऐसी चीज़ है जो हर घर की ज़रूरत है, हर होटल में, हर रेस्टोरेंट में, हर ढाबे में, हर जगह नमक की ज़रूरत होती है। जो हमारे देश के नमक का उत्पादन है उसका सत्तर परसेंट अकेले गुजरात में होता है और गुजरात में जो पूरे नमक का उत्पादन होता है उसका सत्तर परसेंट अकेले कच्छ में होता है। कच्छ जो डिस्ट्रिक्ट है गुजरात में, वहाँ पे पूरे गुजरात का सत्तर परसेंट अकेले कच्छ में ही जो है नमक की जो है वो पैदावार होती है। और भी कुछ स्टेट्स हैं, जैसे राजस्थान में है, वहाँ पे जो है कुछ नमक का उत्पादन होता है, कुछ और भी दूसरे स्टेट हैं, लेकिन जो पूरे देश का सत्तर परसेंट नमक है वो सिर्फ अकेले गुजरात में, और गुजरात का सत्तर परसेंट अकेले कच्छ जो है वो नमक की आपूर्ति पूरे देश में करता है। तो ये नमक जो है ये ऐसा होता है कि ये जो किसान होते हैं वहाँ पे नमक की खेती करते हैं, वो जो है ज़मीन के नीचे ट्यूबवेल से जो है वो पानी खारा निकालते हैं और उसको वहाँ पे छोटी-छोटी क्यारियाँ बनाते हैं। उन क्यारियों में उन पानी को जमा किया जाता है और उस पानी को जो है वो घोलते रहते हैं। धीरे-धीरे वो पानी सूख जाता है, पानी भाप बन के ऊपर चला जाता है और नमक जो है वो नीचे जम जाता है। तो वो जो सूखा नमक तैयार होता है वो कच्चा माल होता है, मतलब वो कच्चा नमक होता है। तो वो फिर क्या करते हैं, वो वो नमक जो है वहाँ पे जो बड़ी-बड़ी प्रोसेसिंग यूनिट लगी हुई है गुजरात में, वो कच्चा माल जो है उन जो है किसानों से वो परचेज़ करते हैं और फिर वो नमक अपने यहाँ लाके वो जो है स्टोर करती हैं। और सबसे पहले उस नमक की जो है उस खारे पानी से ही, वहाँ पे भी उनके यहाँ खारे पानी का प्लांट लगा होता है, खारे पानी से पहले उस नमक की धुलाई करते हैं, जिसमें उसमें मिट्टी, कचरा और सब चीज़ें जो है वो सारी धुल जाती हैं, गंदगी। फिर उस नमक को जो है मशीन में डाल के उसकी पिसाई करते हैं, उसका जो है चूरा बनाते हैं, पाउडर बनाते हैं। और फिर उसके बाद जो है पाउडर कंप्लीट तैयार हो जाता है। फिर उसके ऊपर जो है आयोडीन पानी में मिला के फिर उनके ऊपर जो है आयोडीन का जो है छिड़काव किया जाता है। तो इस तरह से जो है ये पूरा नमक बनाने का प्रोसेस हो गया। तो मित्रों देखिए, आपको करना क्या है कि आपको जो है अगर Namak Ka Business आप शुरू करना चाहते हैं तो आपको जो है गुजरात जाना चाहिए। गुजरात में आप कच्छ डिस्ट्रिक्ट में जाइए, आपको किसी भी किसान के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। आप सीधे जो है जो प्रोसेसिंग यूनिट लगी हुई हैं बड़ी-बड़ी, वहाँ पे आप जाके पहले रिसर्च करिए।
वहाँ पे आप रिसर्च करिए, एक यूनिट में जाइए, दो यूनिट, वहाँ पे बहुत सारे यूनिट लगी हुई हैं और आप उनसे जो है नमक की क्वालिटी देखिए और नमक का रेट उनसे लीजिए कि आप जो है क्या भाव नमक हमें देंगे। जैसे मान लीजिए जो कच्चा नमक होता है उसका प्राइस जो है वो लगभग दो सौ रुपये टन जो है वो किसानों से वो प्रोसेसिंग यूनिट खरीदती है, मतलब बीस पैसे किलो। और वो जो सारा नमक प्रोसेस करने के बाद जो है जब आयोडीन वगैरह मिक्स करने के बाद वो जो नमक बेचते हैं वो लमसम अस्सी पैसे एक रुपये किलो के हिसाब से वो नमक जो है तैयार होता है। यानी कि वहाँ पर टन के हिसाब से मिलता है, तो उसकी जो कॉस्टिंग आती है वो लगभग अस्सी पैसे या एक रुपये पर केजी के हिसाब से वो तैयार बिल्कुल रेडी नमक वहाँ पे आपको मिल जाएगा। फिर आपको क्या करना है कि अपने नाम से पाउच बनवाने हैं। वहाँ पे आपको जो है बहुत सारे पाउच मैन्युफैक्चर भी मिल जाएंगे जो कि वो अपने आपके अपने ब्रांड के नाम से जो है वो प्रिंट करके आपको दे देंगे। और फिर आप जो है वहाँ से आ, माल उनसे कहिए कि आप हमारे बैग में, हमारे पाउच में एक एक किलो के पैकेट में आप हमें जो है नमक पैक करके हमारे ब्रांड वाले जो है पैकेट में पैक करके आप हमें नमक दे दीजिए। तो वो आपको जो है आपके बैग में जो है नमक पैक करके वो बिल्कुल तैयार करके आपको बोरी में पैक करके दे देंगे। और उसमें आपको जो है कम से कम मान लीजिए कि आपको अगर आप बारह टन पंद्रह टन अगर आप माल लेते हैं तो ही आपको जो है उसमें बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि आप जितना ज़्यादा माल क्वांटिटी मिलेंगे उतना ज़्यादा आपको जो है सस्ता मिलेगा। पर आप सोच रहे होंगे बारह टन पंद्रह टन तो ये बहुत, बारह टन आपका जो है बारह हज़ार रुपये का, पंद्रह टन आपका पंद्रह हज़ार रुपये का नमक हो गया है। अगर एक रुपये किलो का भी हिसाब लगा लें, अस्सी पैसे में मिल जाता है तो और सस्ता मिल जाएगा। तो इस तरह से आप जो है पंद्रह टन माल आप खरीद लीजिए और अपने जो है उसमें पाउच में अपनी जो है अपनी जो अपने आप पाउच आपने छपवाया है उसमें आप पैक करवा लीजिए। और फिर उसके बाद जो है आप आ, माल जो है अपने यहाँ मंगाने की आप व्यवस्था करिए। देखिए दोस्तों, अगर आप माल वहाँ से लाना चाहते हैं सस्ते में तो आप ट्रांसपोर्ट के चक्कर में पड़िए, क्योंकि ट्रांसपोर्ट का खर्चा बहुत ज़्यादा होता है। आप जो है रेलवे से माल बुक कराइए। रेलवे देखिए कच्छ से जो है आप पता कर लीजिए कि आपके आसपास जो सिटी है, आप जहाँ पर रहते हैं उस स्टेशन पे और कच्छ से जो है कोई गाड़ी आती है, कोई सुविधा है रेलवे ट्रांसपोर्ट की कि नहीं, वो आपको देखो पता करना पड़ेगा। तो आप अगर जो है पता कर लेंगे, अगर आपके यहाँ है सुविधा तो आप जो है ट्रेन से जो है माल बुक करा के वहाँ से आप ले आइए। तो इस तरह से आपके यहाँ मान लीजिए पंद्रह टन आपका माल आ गया, आपके घर पे पहुँच गया। मान लीजिए आपका जो है पंद्रह हज़ार रुपये आपके नमक का खर्चा हो गया, एक रुपये मान लीजिए किलो आपका नमक का खर्चा आ गया। और रेलवे का जो है वो लमसम आप लगा लीजिए कि दो से ढाई रुपये आपका किराया पर केजी का रेलवे ट्रांसपोर्ट का होगा। तो आपका ढाई और एक रुपये नमक साढ़े तीन रुपये की ये कॉस्टिंग आ गई। और आपका जो है पचास पैसे मान लीजिए आपके पाउच का खर्चा आ गया। आप जब बनवाओगे तो वो थोड़ा मोड़ा नहीं बनाते, वो कम से कम आपको बीस पच्चीस हज़ार का माल जो है बना के देंगे, इससे कम में देते नहीं है वो। तो आपका मान लीजिए पचास पैसे का वो खर्चा आ गया और आपका जो है टोटल आपका जो है वो लमसम चार रुपये के आसपास का जो है खर्चा आ गया पूरे एक किलो नमक में आपके घर तक पहुंचने तक। पचास पैसे आप और लगा लो, साढ़े चार रुपये आप लगा लो। तो इस तरह से आपका साढ़े चार रुपये में आपके घर पे नमक पहुंच गया। अब आपको क्या करना है कि आपको नमक जो है वो आपको देखिए स्टार्टिंग में आपको क्या करना है कि आपको जो है आप कोई बहुत बड़े ब्रांड तो है नहीं, आपके सामने बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, टाटा है, निरमा है, आशीर्वाद है और बहुत सारी कंपनियां हैं जो करोड़ों रुपए दे के विज्ञापन कराती हैं टीवी पे। तो आपको उनसे टक्कर लेना है तो आप सिटी में अपना माल नहीं बेच पाएंगे। आपको क्या करना है कि आपको अपना माल जो है गांव से स्टार्ट करना है। गांव की जो छोटी छोटी दुकानें होती हैं वो लोग बहुत ज़्यादा ब्रांड पे ध्यान नहीं देते हैं, वो आपका माल जो है वहाँ पे आराम से बिकेगा। आप किसी दुकान पे जाइए, मान लीजिए दस रुपये का आपको रिटेल में आपका जो है सेल कराना है, आप उसको जो मान लीजिए साढ़े चार रुपये का आपका खर्चा है, आप बहुत कम मार्जिन में स्टार्ट करिए, आप उससे जो है सिर्फ पाँच या साढ़े पाँच रुपये में आप अपना माल बेच दीजिए। आप उसको उसको बोलिए कि आप सौ पैकेट मेरा रख लीजिए और मैं आपको इस रेट में माल दूंगा। तो इस तरह से आप पहले गांव की छोटी छोटी दुकानें जो हैं वहाँ से स्टार्ट करिए, वहाँ पे आपका माल खूब बिकेगा। फिर उसके बाद आप जब सिटी से स्टार्ट करेंगे तो सिटी में भी आप बड़ी बड़ी दुकानों पे मत जाइए, सिटी में जो है जो छोटी दुकानें हैं पहले वहाँ से आप स्टार्ट करिए। पहले वहाँ पे उनके यहाँ माल रखिए, एक कट्टा रख दीजिए, दो कट्टा रख दीजिए और धीरे धीरे इस तरह से आपका जो है बिजनेस आगे बढ़ता जाएगा। तो ये जो है Namak Ka Business मित्रों बहुत ही अच्छा बिजनेस है और ये बहुत ही जो है प्रॉफिटेबल बिजनेस है। प्रॉफिटेबल का मतलब यह है कि इसमें प्रॉफिट तो बहुत कम होती है, लेकिन इसमें काम क्वांटिटी में होता है, क्योंकि रेगुलर रोज़ हर घर की ज़रूरत है, रोज़ घर में काम आने वाली चीज़ है। तो ये जो है ऐसी चीज़ है जिसकी रेगुलर रोज़ ज़रूरत पड़ती है। तो अगर आप Namak Ka Business करते हैं मित्रों तो बहुत ही अच्छा खासा आपको प्रॉफिट हो सकता है। देखिए आपको इसमें करना ये है कि आपको सबसे पहले अपने आसपास की मार्केट रिसर्च करनी पड़ेगी और गुजरात में भी आप जाएंगे वहाँ भी आपको मेहनत करनी पड़ेगी। आप जितनी मेहनत कर लेंगे, जितना रिसर्च कर लेंगे, उतना ही आपको जो है बढ़िया माल मिलेगा और उतना ही आपको बेस्ट रेट में अच्छी जो है क्वालिटी का और बढ़िया रेट में आपको माल मिल जाएगा। क्या होता है कि जब आप बढ़िया माल ख़रीदेंगे और अच्छे रेट में, कम रेट में आप माल ख़रीदेंगे तो आपको जो है फिर आगे कम रेट में माल बेचने में सुविधा होगी। क्योंकि अभी आपको जो है आपने बिजनेस स्टार्ट किया है और आपको अपनी मार्केट बनानी है तो आपको कंपटीशन में जो है कम रेट में ही आपको जो है बिजनेस करना पड़ेगा, क्योंकि जो है जो पहले से ऑलरेडी कर रहे हैं उनको जो है हटाने के लिए आपको जो है अपना रेट बहुत ही कम देना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको अगर आप वहाँ से सस्ते में माल लाओगे तभी यहाँ पे आप सस्ते में माल बेच सकते हो। तो मित्रों, इस तरह से आप अगर Namak Ka Business करते हैं बहुत ही सफल ढंग से आप इस बिज़नेस को कर सकते हैं। तो मित्रों, ये हमारा आज का नमक का Business idea आपको कैसा लगा? अगर आइडिया अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। मिलते हैं फिर किसी नए आइडिया के साथ, तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।